शिम्ला के संजोली में मस्जित को लेकर विवाद तूल पकड़ता जा रहा है दो समुदाई के युबकों में लडाई के बाद इस मस्जित को गिराने की मांग तेज हो चुकी है ये मांग हिंदू संगठन उठा रहा है आरोब लगाया जा रहा है कि ये मस्जित अवैध रूप से बनाई गई है जिसके चलते आज शिम्ला में भाजपा कारे करता हूँ हिंदू संगठनों और स्थानिय लोगों ने संजोली मस्जित के कथित अवैध निर्मान के खिलाफ शिम्ला में विरोत प्रदर्शन किया आपको बता दें ये मस्जित 1947 से पहले की है और इसमें दो मंजिल बिना अनुमती के बनाए गए है इस पूरे मामले को लेकर संजोली में माहौल काफी तनाव पूरण हो चुका है और इस पर भाजपा कारे करता अंकुष चरहान का कहना है कि ये मस्जित अवैध बनी हुई है मस्जित की चार मंजिलें अवैध हैं दस साल हो गए है इस मस्जित पर कारवाई क्यों नहीं हुई है ये अवैध मस्जित गिरनी चाहिए जानकारी के मुदाबिक संजोली में बजार के ठीक साथ ये मस्जित बनाई गई है और इसके दो मंसिलें अवैध है ऐसे में इन्हें तोड़ने की मांग लगातार उठाई जा रही है बीतेर अविवार को यहाँ पर प्रदर्शन हुआ था और अब इस मामले ने काफी तूल पकड़ ली है ऐसे में सरकार ने किसी भी तरहां की अन्होनी से बचने के लिए संजोली में पांच किलोमेटर के दाइरे पर पुलिस भल की तेनाधी की है शिमला के संजोली में मस्जित तोड़ने को लेकर हिंदू संगठन अड़े हुए है कॉंग्रेस के मंत्री भी मस्जित को तोड़ने की मांग उठा रहे है चार दिन पहले हिंदू संगठनों ने रैली निकाली थी जिसमें शिमला नगर निगम के कॉंग्रेस के तीन पार्षत भी शामिल हुए थे और मस्जिद के बाहर धर्ना प्रतर्शन किया गया था और मस्जिद के निर्मान को गिराने की मांग तक उठी थी इस विवाद को देखते हुए सी एम सुखु का बयान भी अब सामने आया है मस्जिद विवाद पर प्रतिक्रिया देते हुए सुखु का क्या कहना है आपको सुनाते है लेकि कोई भी सरकार का मंत्री ने ऐसा जान नहीं दिया हुआ परदेश में सभी नागरिक एक सम्मान है परदेश में सभी का धर्मों का सम्मान है और मैं कि कह सकता हूँ कि जो भी कानून बिवस्ता को अपने हाथ में लेगा हमारी सरकार कड़ेश का पालन परेगे कानून बिवस्ताम को हाथ में लेने का किसी के पास कोई अधिकार नहीं है क्या कारण रहे हैं कि क्यों ऐसी बात पर रही है इस पर हमने गहनता से विचार में मस्किया कल शारी विकास मंतरी ने भी इस पर अपना ब्यान दिया है और किसी भी परकार के कोई भी ऐसी बारदात को हमाचल परदेश में नहीं होने दिया जाएगा क्योंकि हमाचल परदेश में आने वाला हर एक नागरिक जो है वो कानून से भी बन्दा है और हम सब हमारे जो हां के साथिये वो भी कानून से बन्दे है इसलिए जो प्रोटेस्ट हो रहे हैं यह प्रोटेस्ट उनका है पीस्पुली प्रोटेस्ट हो वो हम उसका सम्मान करते हैं लेकिन किसी भी परकार की कानून विवस्ता को तोड़ने की जाज़त चाहे वो कोई राजनितिक लेता है चाहे कोई वो कार्या करता है चाहे किसी पार्टी का समर्थक है उनको नहीं है। पंचायती राजमंत्री अनिरुद सिंग का कहना है कि किसी भी धार्मिक स्थल का मामला नहीं है। ये वैद और अवैद निर्मान का मामला है। 2010 में इसका निर्मान शुरू हुआ था और यहाँ पर पहले दुकान हुआ करती थी। इस मामले पर कई बार नोटिस भी दिये गए लेकिन यहाँ पर जो निर्मान हुआ है वो 6750 स्क्वेर फीट तक पहुँच चुका है। ये जमीन हिमाचल प्रदेश सरकार की है। सरकार की जमीन पर कोई भी इस तरह का निर्मान नहीं कर सकता। आपको बताएं कि शिमला में NGT ने धाई मंजल से जादा निर्मान की इतजाज़त नहीं दी है। और यहाँ पर कॉंग्रेश और भाज़पा के राज में इस मस्जिद के निर्मान कार्या चलता रहा। लेकिन किसी ने कोई कारवाई नहीं की। एहम बात ये है कि नगर निगम प्रशासन के पास मामले की शिकायत लंबित है और शनिवार को मामले में सुनवाई होगी। महराल संजोली में मामला काफी गरमाया हुआ है। हिंदू-मुसलिम दोनों संगठन आमने सामने हैं। देखना होगा प्रशासन इस पर क्या कारवाई करेगा।